Hey guys, welcome to TheTestingAcademy। और आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Postman का यूज़ करके फाइल अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अंदर मैं आपको एक और चीज़ इंपॉर्टेंट बताऊंगा जो कि O2 है। O2 को कैसे यूज़ करते हैं और उसे कैसे एक टोकन जनरेट करते हैं। इसमें हम एग्जांपल जो देखने वाले हैं ना, वो इमगुर का देखने वाले हैं। इमगुर बेसिकली एक वेबसाइट है जिसके अंदर आप आ, कोई भी इमेजेस, वीडियोस वगैरह अपलोड कर सकते हो और उन वीडियोस को आप फैच भी कर सकते हो। तो APIs पूरे काम करते हैं इसके अंदर। आप, आप दूसरी इमेजेस को गेट करके देख सकते हो, पोस्ट करके मतलब अपलोड कर सकते हो, पैच करके डिलीट कर सकते, मतलब डिलीट भी कर सकते हो, अपडेट कर सकते हो उस इमेज को, उसका मेटा डेटा इन्फॉर्मेशन वगैरह, ठीक है। तो देखते हैं कि प्रैक्टिकली कैसे करते हैं, प्रैक्टिकल स्टफ, ठीक है। चलो और जंप करते हैं सीधा ट्यूटोरियल पे। सबसे पहले आपने Postman खोल लेना है। यहाँ पे ये वाला जो एक कलेक्शन है वो मैंने बना रखा है, और अगर आप मेरा पुराने ट्यूटोरियल फॉलो कर रहे हैं तो S D dot live slash notes पे जाओ, वहाँ पे ये तुम्हें कलेक्शन मिल जाएगा, ठीक है। उस कलेक्शन के अंदर फाइल अपलोड API है, कैसे उसको यूज़ करना है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे यूज़ करना है इसको, बहुत ईजी एग्जांपल है। सबसे पहले मैं बता दूं कि जो ये वाला जो API है ना, इसके अंदर हम O2 यूज़ करते हैं, ठीक है। तो O2 मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा, पर आपको एक सिंपल सा फंडा बता देता हूँ। O2 क्या होता है कि O2 में बेसिकली हम किसी एक ऐसी एप्लीकेशन को एक्सेस देते हैं। तो जब हम एक एप्लीकेशन क्रिएट करते हैं, बेसिकली हम इमगुर की वेबसाइट पे जाएंगे, हम वहाँ पे एक एप्लीकेशन क्रिएट करेंगे। अब वो एप्लीकेशन जब हम बनाएंगे तो हमें एक क्लाइंट आईडी और क्लाइंट सीक्रेट दे देगा, ठीक है। उस क्लाइंट सीक्रेट और आईडी को जब हम एक API इनपुट पे हिट करेंगे तो हमें एक टोकन दे देगा। तो वो टोकन जो है हमारा पर्सनल टोकन हो गया, एक तरह से हमारा पासवर्ड हो गया, ठीक है। और उस पासवर्ड को हम यहाँ पे बेसिकली यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं जब हम अपलोड करेंगे गेट के टाइम पे तो अपलोड यूज़ करने की जरूरत नहीं है। गेट के टाइम तो हम इंफॉर्मेशन गेट कर रहे हैं तो कोई इन्फॉर्मेशन, कोई ऑथराइजेशन की जरूरत नहीं है। पर आप देखोगे यहाँ पे तो ये ये टोकन है मेरा, ठीक है। ये टोकन आया कैसे उसको मैं देख लेता हूँ। तो O2 में क्या है, O2 अल्टीमेटली क्या है, और अल्टीमेटली आपको एक टोकन लेना पड़ेगा, बेयरर टोकन नाम से, ठीक है। टोकन लेने से पहले आपको एक एप्लीकेशन बनानी पड़ेगी। तो सबसे पहले एक एप्लीकेशन बनाओ, client ID, client secret, second second part है। सेकंड, जब क्लाइंट आईडी और सीक्रेट मिल जाएंगे आपको तो फिर एक पासवर्ड मिलेगा, मतलब जिसको हम टोकन कह रहे हैं यहाँ पे। तो अब टोकन जब मिल गया आपको, तो अब ये टोकन जो है यूज़ करके आप O2, O2 में बस आपको कुछ नहीं करना होता, आपको बस ये हेडर के अंदर अपेंड कर देना। तो ये बस bearer is equal to token, बस अब आपकी कॉल्स चलने लग जाएंगी, आप एक ऑथराइज पर्सन बन जाएंगे, ठीक है। तो मैं दिखाता हूँ कि आपको कैसे बनाया मैंने इसको पूरा प्रॉपरली, ठीक है। सबसे पहले आप क्या करना, A P I docs dot Imgur dot com पे चले जाओ। सब, सबसे पहले तो यहाँ जाओ आप, कहाँ गया, यस, इस वाले पे imgur dot com slash settings. आप पहले तो अकाउंट बना लेना यहाँ पे, ठीक है। कोई भी जीमेल से कैसे भी बना सकते हो। उसके बाद यहाँ पे जब आप जाओगे तो यहाँ पे जैसे ये एक एप्लीकेशन बना सकते हो। तो मैं एक बार मैं लिंक देख लेता हूँ उसका एप्लीकेशन बनाने का कहाँ है।
हम्म, हाँ ठीक है, अ, ये यहाँ मूव हो गया, रजिस्ट्रेशन, ठीक है। इस लिंक को नोट डाउन कर लो आप, A P I dot Imgur dot com O two add client, ठीक है। तो सबसे पहले हम मैंने आपको बताया था आपको एक एप्लीकेशन बनानी पड़ेगी, है ना। तो ये एप्लीकेशन रजिस्टर एंड एप्लीकेशन, इसके अंदर आप क्या करो, नाम डाल दो अपना। अब मैं आपके सामने एक बनाता हूँ, इसका नाम है प्रमोद, ठीक है। हम कर रहे हैं O two with call back URL, ठीक है। इस कॉल बैक यूआरएल को डाल सकते हो आप, एक by default call back URL है, कुछ भी डाल सकते, कुछ भी, इस वाले कॉल बैक को यूज़ कर सकते हो, Postman का बाय डिफॉल्ट है। कोई वेबसाइट जो ऑप्शनल है, मैंने ये अपना लिंक डाल दिया, यहाँ पे मैंने कुछ नहीं डाला, ठीक है। अभी मैं एक एप्लीकेशन बना रहा हूँ ताकि ये मुझे एक पासवर्ड दे दे, ठीक है। अब ये मुझे क्या करेगा, एक मुझे क्लाइंट आईडी और क्लाइंट सीक्रेट दे देगा, ठीक है। अब मुझे बेसिकली टोकन बनाना है, तभी तो मैं पोस्ट रिक्वेस्ट मार सकता हूँ। GET request तो बिना टोकन के लिए चल जाती है ओ टू के लिए। तो ओ टू में बेसिकली क्या होता है, क्लाइंट आईडी क्लाइंट सीक्रेट मिलते हैं। पहले एक एप्लीकेशन बनती है, क्लाइंट आईडी क्लाइंट सीक्रेट बनते हैं, फिर उसके बाद आपको एक टोकन मिलता है। अब इनका यूज़ करके मुझे टोकन बनाना है, ठीक है। तो मैं कुछ नहीं करूँगा यहाँ पे, सबसे पहले मैं यहाँ बताता हूँ आपको। अब ये मान लो आपको टोकन बनाना है और टोकन जो है वो Postman खुद स्टोर कर लेगा अपने बाद, और उस टोकन को आप बार बार यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो आपने यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पे सेलेक्ट करके ओ टू सेलेक्ट किया, ठीक है। जैसे ही आप ओ टू सेलेक्ट करोगे तो ये बोलेगा अवेलेबल टोकन। अभी मेरे पास एक टोकन पड़ा है क्योंकि मैंने पहले बनाया हुआ है, पर आपके में ये नहीं दिखेगा, ठीक है। अब क्या है, आ, इसको बनाना कैसे है, ठीक है। इसको बनाना बहुत आसान है। इसके अंदर कुछ नहीं करना, आपने टोकन का नाम डाल दिया। जैसे मैंने टोकन का नाम डाला, कॉल बैक यूआरएल में मैंने यहाँ पे ऑथराइज यूजिंग ब्राउजर रखा है, ठीक है। ये, ये चीज़ें याद रखनी, ये चीज़ें आपको इन्फॉर्मेशन बेसिकली यहाँ से मिल जाएगी, आ, ये इस वाले डॉक्यूमेंट से, ठीक है। तो इस वाले डॉक्यूमेंट के अंदर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि क्या क्या डालना है। बेसिकली आपको एक ऑथराइजेशन यूआरएल चाहिए होता है। तो हो क्या रहा है, इस यूआरएल और इस टोक इस ये यूआरएल पे हम क्लाइंट आईडी और क्लाइंट सीक्रेट भेजेंगे, ठीक है। तो ये क्या करेगा, एक टोकन का यूआरएल जो है हमें इसके बाद जब आप यहाँ पे गेट न्यू टोकन करोगे ना, तो जैसे मैं करता हूँ गेट न्यू टोकन, अभी मुझे ऑथराइजेशन के बोलेगा, मैं अलाउ करूँगा यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे यहाँ पे टिक हो जाएगा, ठीक है। ऑथराइजेशन कंप्लीट, प्रोसीड। अब देखो यहाँ पे टोकन इमेज में एक टोकन मिल गया अपने। अब ये टोकन जो है ना, इसको कॉपी कर सकते हो आप, और यहाँ पे बेसिकली अगर आप देखोगे तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे अवेलेबल टोकन में दो आ गए ना, तो दोनों अवेलेबल हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। कुछ नहीं करना आपको, क्लाइंट आईडी क्लाइंट सीक्रेट जो थे अपने डाल दिए आपने, जो यहाँ नहीं बनाए थे अभी, ठीक है। क्लाइंट आईडी सीक्रेट ये यहाँ डाल दिए, टोकन मिल गया, टोकन हमने अब जो टोकन है वो ये अपने आप ऑटोमेटिकली Postman सेव करके रखेगा, और हर रिक्वेस्ट के अंदर हमें टोकन भेजना जरूरी है हेडर में। कैसे भेजना है, ये ऑटोमेटिकली ऐड कर रहा है, देखो authorization is equal to bearer, और अपने आप ऐड कर रहा है। पर बेस्ट पार्ट ये है कि गेट कॉल, आप देखो गेट कॉल है, गेट कॉल का जो लिंक है वो यहाँ मिल जाएगा आपको, ठीक है। ये इमगुर की डॉक्यूमेंटेशन है API, इसके अंदर आप इमेज पे जाओगे तो यहाँ पे गेट इमेज, मतलब आप इमेज को फेच करके देख सकते हो। तो बेसिकली मैंने क्या किया है, मैं इमगुर पे गया, मैंने एक इमेज अपलोड कर दिया, ठीक है। ये मैंने एक अपनी अपलोड एक अपलोड कर दी, इसकी एक हैश मिलती है। अब ना कई लोग कंफ्यूज हो रहे थे जब मैंने प्रीवियस ट्यूटोरियल भी डालता, उन्होंने अपलोड करी तो ये एक पोस्ट की तरह दिखती है, तो ये ना गैलरी है, गैलरी वाला हैश नहीं चाहिए, ये हैश नहीं चाहिए हमें। आप इसको कॉपी करो, कॉपी इमेज एड्रेस करो, और जब ये आई वाला मिलेगा ना, ये हैश है, ठीक है, ये रियल हैश है, इस रियल हैश की बात हो रही है यहाँ पे। जब आप यहाँ पे ये डालोगे, सेंड करोगे, ठीक है, तो आपको टू हंड्रेड टू ओके मिल जाएगा, ठीक है। और इसको प्रीटी में देख लोगे तो आपको पूरा यहाँ पे यही इमेज दिख जाएगी, ठीक है। अब मैं इसको दिखा देता हूँ आपको, बेसिकली यही इमेज है, तो गेट करके हम इसको देख सकते हैं इमेज को, ठीक है। दिख गई, इसको हटा दो, ठीक है, इमेज दिख गई पूरी। तो हमारा गेट कॉल चल रही है। अब आप बोलोगे कि इसको अपलोड कैसे करूँ। मान लो मेरे पास कोई इमेज है, ठीक है, मेरे पास कोई टेम्परेरी इमेज है, मान लो मेरे पास कौन सी इमेज का यूज़ करा जाए, ये वाली इमेज यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। अब मुझे मान लो ये अपलोड करनी है, तो हम मुझे कुछ नहीं करना। अब यहाँ पे देखो, इसके डॉक्यूमेंटेशन पे जाएंगे हम यहाँ पे, ठीक है, इमेज, इसको थोड़ा सा मैं इधर कर देता हूँ ताकि दिखे आपको, पूरा बड़ा करा। इमेज पे जाएंगे, इसका एक ना एरो है, अरे इस एक सेकेंड गाइस बस, हाँ ठीक है, ये एरो को नीचे कर दूँ एक बार मैं, छोड़ दे भाई बस कर, इस पर क्लिक कर दो, अब फुल कर देता हूँ, ठीक है। इमेज अपलोड, इमेज अपलोड पे आप जाओगे तो आप कुछ नहीं, अब यहाँ पे देखो आप अपने मीम टाइप दे सकते हो, कौन सी इमेज अपलोड कर रहे हो। आपको API ये यूज़ करना है, तो मैंने यहाँ पे पूरा ये A P I dot V three पे डाल दिया, ठीक है। बॉडी के अंदर फॉर्म डेटा रखना है, इमेज करके आपको इसमें बताना है, इसने यही बताया आपको कि image is equal to header में अपने आप आपको क्लाइंट आईडी डालनी पड़ेगी। तो बेसिकली हो क्या रहा है कि ऑथराइजेशन जब टोकन आपने बनाया होगा ना, तो ये हेडर ये अपने आप डाल दिया हुआ इसने, तो आपको कितनी करने की कोई जरूरत नहीं है। इसके बाद टोकन, टोकन डालना जरूरी है, बियरर टोकन जो यहाँ पे मिल अपने आप इसने डाला है, और ऑथराइजेशन क्लाइंट आईडी ये सब ठीक है। इमेज के लिए आपको बाइनरी फाइल डालनी है। अब कुछ नहीं, देखो Postman में तो बहुत बढ़िया चीज़ है, जैसे आप इमेज का सेलेक्ट करोगे यहाँ पे ड्रॉप डाउन में इमेज का ऑप्शन भी आता है, ठीक है। इसमें इमेज सेलेक्ट किया और यहाँ पे अब मैं यहाँ पे फाइल सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। तो चले जाते हैं उसी फोल्डर में, कहाँ गया वो टी टी ए, अब ये वाली इमेज, ठीक है, इसको मैंने डाल दिया, ये इमेज सेलेक्ट हो गई। हेडर एक बार फिर से देख लो, बियरर टोकन डाला हुआ है, ठीक है। ऑथराइजेशन जो हमने यहाँ से पहले करी थी कॉन्फ़िगरेशन से वही है। बॉडी में हमने बस यहाँ पे इमेज सेलेक्ट करी है, ठीक है। मीम टाइप वगैरह मेरे ख्याल से इसमें अपने आप डल जाते हैं, तो ये अपने आप ऑटोमेटिकली हैंडल कर रहा है वैसे सर्वर। मैं सेंड करके देखता हूँ अगर चीज़ें चल रही नहीं चल रही, तो ये सक्सेसफुली अपलोड हो जानी चाहिए फाइल। अभी देखते हैं, सेंड रिक्वेस्ट चल रही है अभी, तो अपलोड होने में टाइम लगता है थोड़ा सा। तो बेसिकली इसमें हमने फाइल अपलोड का यूज़ किया है, हमने ऑथ टू ऑथराइजेशन टोकन बनाया, और टोकन बनाने के बाद तो 200 ओके आ गया है, और यहाँ पे इसने हमें हैश भी दे दिया है, ठीक है। और ये इमेज दिया है इसने, हम इसको कॉपी कर लेते हैं, इसको हम यहाँ खोलने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो ये हटा देता हूँ मैं, ये डबल कोट्स, और अब चेक कर लेते हैं। यस, इमेज अपलोड हो गई अच्छे से। तो ये था एक छोटा सा डेमो का जिसके अंदर हम अपलोड कर रहे हैं फाइल को, कैसे अपलोड कर रहे हैं, ऑथराइजेशन टोकन डालते हैं, हेडर्स डालते हैं, और एक बार कंटेंट टाइप देख लेना गाइस, क्योंकि मैंने इसमें multipart form data, boundary boundary वगैरह ये अपने आप, ये वैसे ना अपने आप डला है, जब मैंने फॉर्म डेटा सेलेक्ट किया होगा और इमेज सेलेक्ट किया होगा ना, अपने आप डल जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आपने देखना है प्रॉपरली तो मैं सजेस्ट करूँगा आपको यहाँ पे ये मीम टाइप ज़रूर देख लेना, ठीक है। तो ये मीम टाइप वगैरह यहाँ पे डाल सकते हो आप भेजते समय।
ठीक है। आप वीडियो भी अपलोड कर सकते हो कुछ सारी, और इसके अंदर आप बाकी सब भी है, जैसे डिलीट करना चाहते हो आप डिलीट भी कर सकते हो सेम इमेज हैश को, तो पूरा क्रड है। फेवरेट कर सकते हो इमेज को, अपडेट कर सकते हो उसकी इन्फॉर्मेशन लाइक टाइटल और डिस्क्रिप्शन वगैरह अपडेट करना चाहते हो तो पूरा क्रड है, उसकी टेस्टिंग कर सकते हो आप प्रॉपरली, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल था कैसे फाइल अपलोड करते हैं, ठीक है, आपको समझ में आया होगा आई होप, ठीक है। और।